नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे jhanjharpur निर्मली सरायगढ़, ये जो नवनिर्मित रेलखंड बना है इस पर से लंबी दूरी की ट्रेन आखिर कब मिलेगी, क्योंकि इसको लेकर सवाल किए जा रहे हैं और samastipur division के इंडियन रेलवे के पोर्टल पर जाकर के सवाल पूछा गया है कि क्या आपकी कोई प्लानिंग है jhanjharpur निर्मली सेक्शन पर कोई लंबी दूरी की ट्रेन चलाने के लिए या फिर दिल्ली या मुंबई जैसे शहरों में जाने के लिए कोई प्लानिंग है भी या नहीं, या फिर ये जो रेलखंड है यूं ही चलता रहेगा। इस पर सवाल पूछा गया है। इंडियन रेलवे के samastipur division के पोर्टल पर जाकर के सवाल पूछा गया तो उधर से जवाब भी आया है। उस जवाब के बारे में भी हम बात करेंगे। सवाल किया है सत्यम कुमार ने Deep Jhanjharpur RS district Madhubani Bihar से। इन्होंने samastipur division के पोर्टल पर जाकर के सवाल पूछा है कि आखिर कोई प्लानिंग है भी या नहीं है। इस पर जवाब आया है, वो जवाब के बारे में हम बात कर लेते हैं कि आखिर क्या जवाब मिला है उधर से। तो ये देखिए, इधर से जो सवाल पूछा गया था, why new train is not give in Jhanjharpur Nirmali section New Delhi, please give new train to New Delhi via Jhanjharpur Nirmali, passenger air feel very uncomfortable, passenger who very fare like Muzaffarpur Patna to board the train of Delhi, what is the reason behind new train is not introduce to New Delhi from Jhanjharpur Nirmali section. तो ये सवाल इधर से पूछ रहे थे सत्यम कुमार। वो कह रहे थे कि निर्मली सेक्शन पर, झंझारपुर सेक्शन पर कोई दिल्ली के लिए ट्रेन चलेगी या नहीं, क्योंकि लोगों को मुजफ्फरपुर पटना जा कर के वहाँ से दिल्ली के लिए या फिर अन्य जगहों के लिए ट्रेन पकड़ना पड़ता है, तो इसके लिए आपकी क्या प्लानिंग है नहीं है। तो उधर से जो जवाब मिला है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। रेलवे बोर्ड की तरफ से या फिर samastipur division की ओर से जो भी जवाब मिला है वो भी आप यहाँ पर देखिए। तो इधर से लिखा गया कि introduction of new train is under jurisdiction of railway board और करेंटली ट्रेन नंबर 15501 और 02 run between the Raxaul Jogbani, introduction of new train और extension of existing train is under jurisdiction railway board. तो इनका कहना है कि जो रक्सौल जोगबनी एक्सप्रेस ट्रेन का एक्सटेंशन की बात रेलवे बोर्ड में जो वो अटकी हुई है, वहाँ से अभी अप्रूवल मिला नहीं है। यही वो ट्रेन है जिसको इस रूट पर चलाया जाएगा और इसके अलावा कोई और भी प्लानिंग नहीं है। तो jhanjharpur निर्मली सेक्शन पर बस एक ही ट्रेन चलने को है और वो भी अभी अधर में लटका हुआ है, वो भी रेलवे बोर्ड के पास अभी भी प्रपोजल जो है वो रुका हुआ है, उधर से कोई अप्रूवल मिला नहीं है। तो एक ही ट्रेन दिल्ली के लिए इस रूट पर चलेगी जिसका प्रपोजल अभी क्लियरेंस उसको मिला नहीं है। अब ये प्रपोजल कब तक अटका हुआ रहेगा, कब क्लियरेंस मिलेगा, ये तो अभी कोई अता पता नहीं है। लेकिन बात करें दरभंगा से फॉरबिसगंज, तो इलेक्ट्रिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। इस पर एक्सप्रेस ट्रेन या फिर इलेक्ट्रिक ट्रेन जो है वो चला देनी चाहिए ताकि ट्रेनों की गति बढ़ाई जाए।
और एक्सप्रेस के साथ साथ लंबी दूरी की ट्रेन जल्द से जल्द चलाने की कृपा की जाए, क्योंकि बहुत लंबा इंतज़ार हो गया है। आज जहां वंदे भारत वंदे मेट्रो जैसी ट्रेन चला कर रही है, यहां लोग एक्सप्रेस या फिर दिल्ली मुंबई जैसे शहरों में जाने के लिए ट्रेन के लिए अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं, इंतज़ार में है कि कब उनको अपने जो स्थानीय जगह है वहाँ से लंबी दूरी की ट्रेन मिलेगी। तो ये कहीं ना कहीं दुर्भाग्यपूर्ण कहिए या फिर रेलवे की मनमानी कहिए या फिर जो भी कह लीजिए कि रेल लाइन कंप्लीट होने के बाद भी अभी तक कोई भी ट्रेन जो है वो लंबी दूरी की नहीं चल पाई है। बाकी इसको लेकर आपके मन में जो भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए बिहार एक्सप्रेस यूट्यूब चैनल।